कौशल्या कौशल्या जी उत्तराखंड से हैं।
माननीय प्रधानमंत्री जी नमस्ते।
हाँ कौशल्या जी नमस्ते।
जी नमस्ते।
आपके साथ सारी टोली बैठी है, उन सबको भी नमस्कार मेरा।
जी।
कौशल्या जी, आप अपने गाँव की पानी समिति की अध्यक्ष हैं। बताइए कि पहले पानी के लिए कितनी परेशानी होती थी और आज जब कभी पानी में दिक्कत आती होगी पूरे गाँव के लोग मोर्चा लेकर के आपके घर आ जाते होंगे, आपके घर के सामने मटके फोड़ते होंगे, क्या होता है?
जी माननीय जी माननीय प्रधानमंत्री जी, मेरी ग्राम पंचायत में सात ओक है जिसमें तीन सौ छियासठ परिवार है। तो इनमें पानी की पहले बहुत दिक्कत थी, लेकिन जिसके में महिलाएँ और बच्चे पानी ढोकर घर तक लाते थे, लेकिन Jal JeevanMission के तहत अब ये दिक्कत कम हुई है। जी।
अभी पानी सब घरों में पहुँचा है।
जी जी माननीय प्रधानमंत्री जी, सभी घरों में पानी है।
अच्छा, मैं हमेशा कहता हूँ कि पहाड़ का पानी और पहाड़ की जवानी पहाड़ के काम नहीं आती है। अब आपने कमाल कर दिया है। गाँव में पहले पानी की वजह से पलायन की स्थिति थी, सब जवान लोग चले जाते थे, अब क्या स्थिति है?
माननीय प्रधानमंत्री जी, अब Jal JeevanMmission के तहत पहाड़ों का पानी अब पहाड़ों के ही काम आ रहा है माननीय जी, और हमारे पूरी ग्राम पंचायत में शुद्ध जल मिल रहा है। और हमने अपने स्रोतों का संवर्धन करने के लिए ग्राम पंचायत में दो साल में बाईस हजार वृक्षारोपण भी किए हैं।
अरे वाह। हम्म। अच्छा, मुझे बताया गया कि आप लोग अब गाँव में होम स्टे भी बना रहे हैं। क्या इसमें भी अब पानी पहुँचा है तो होम स्टे के कारण लोग मेहमानों को रखना, उनकी आगता स्वागता करना, ये जरा सुविधाजनक हो गया होगा, क्या अनुभव है?
जी पर जी प्रधानमंत्री जी, पहले तो पर्यटक नहीं आते थे हमारे गाँव में, लेकिन जब से Jal JeevanMmission के तहत हर घर के भीतर और शौचालय में पानी पहुँचा है तो ग्रामवासियों ने होम स्टे बनाने शुरू कर चुके हैं और लगभग हमारी ग्राम पंचायत में पैंतीस होम स्टे बन चुके हैं जिन्हें ग्रामवासी ही चलाते हैं।
तो आते हैं टूरिस्ट,
जी।
तो उन टूरिस्टों की सारी जानकारी रखते हो कि भाई किस किस प्रदेश से आए, उनका अनुभव क्या रहा, वो सब लिखवाते हैं उनसे?
जी जी जी। जी।
एक रजिस्टर रखना चाहिए। ये जो होम स्टे में लोग रह के आए ना, वो बाद में अपने अनुभव लिख करके जाएँ, तो धीरे धीरे जो कलेक्शन होगा वो बहुत काम आएगा आपको।
जी। जी जी। जी सर।
तो करेंगे।
जी माननीय जी। जी बिल्कुल।
अच्छा कौशल्या जी, ये बताइए कि गाँव में कोरोना के टीके ये जो हमने मुफ्त टीकाकरण का अभियान चलाया है और हमारे मुख्यमंत्री तो बड़े जवान हैं और मेहनती हैं, तो मैंने जो जानकारी ली कि बहुत तेजी से आपके यहाँ टीकाकरण हुआ है। आपके गांव में क्या स्थिति है?
माननीय प्रधानमंत्री जी, हमारे गांव में 18 साल से ऊपर सभी व्यक्तियों को दोनों डोज लग चुकी है और हमारा गांव 100% वैक्सीनेट हो चुका है और इसके लिए हमने 10 कैंप भी लगाए अपनी ग्राम पंचायत में।
दोनों डोज शत प्रतिशत हो गए?
जी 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 माननीय जी।
अरे वाह, गजब कर दिया आपने तो। <laughs>
जी।
देखिए, योजनाएं तभी सफल होती हैं जब जन भागीदारी होती है, चाहे वो कोरोना टीकाकरण हो या फिर Jal Jeevan Mission. देखिए, आपने पानी की ताकत को समझा है, आपने पेड़ भी लगाए, होम स्टे भी किया, आपने पानी के कारण अब सुविधाएं भी बढ़ाने लगे। देखिए, पूरे गांव में एक बहुत बड़ी क्रांति आप ले आए हैं। मैं आपको इसके लिए बधाई देता हूं। और आपके गांव ने पलायन को भी एक प्रकार से इतिहास में पीछे छोड़ दिया है। अब पर्यटन को भी गांव की ताकत बना दिया। लोग जाते थे उसके बजाय लोग आने लग गए। जहां लोग अपने गांव में नहीं रहना चाहते थे, आज पर्यटक वहां पर आने के लिए प्रेरित हो रहे हैं। देखिए, पानी जैसी बुनियादी सुविधा सिर्फ जीवन ही नहीं बल्कि देश की अर्थव्यवस्था को भी बदलने की ताकत रखती है। आप सभी को बहुत बहुत बधाई। आप सब माताओं बहनों को मैं यहां से प्रणाम करता हूं।
धन्यवाद सर।
साथियों, हमने बहुत सी ऐसी फिल्में देखी हैं, कहानियां पढ़ी हैं, कविताएं पढ़ी हैं, जिनमें विस्तार से ये बताया जाता है कि कैसे गांव की महिलाएं और बच्चे पानी लेने के लिए मीलों मीलों दूर चलकर जा रहे हैं। कुछ लोगों के मन में गांव का नाम लेते ही ऐसी ही कठिनाइयों की तस्वीर उभरती है, लेकिन बहुत ही कम ही लोगों के मन में ये सवाल उठता है कि आखिर इन लोगों को हर रोज किसी नदी या तालाब तक क्यों जाना पड़ता है? आखिर क्यों नहीं पानी इन लोगों तक पहुंचता? मैं समझता हूं जिन लोगों पर लंबे समय तक नीति निर्धारण की जिम्मेदारी थी, उन्हें ये सवाल खुद से जरूर पूछना चाहिए था, लेकिन ये सवाल पूछा नहीं गया, क्योंकि ये लोग जिन स्थानों पर रहे वहां पानी की इतनी दिक्कत उन्होंने देखी नहीं थी। बिना पानी की जिंदगी का दर्द क्या होता है वो उन्हें पता ही नहीं था। घर में पानी, स्विमिंग पूल, उसमें भी पानी, सब जगह पानी पानी। ऐसे लोगों ने कभी गरीबी देखी ही नहीं थी, इसलिए गरीबी उनके लिए एक आकर्षण रही, लिटरेचर और बौद्धिक ज्ञान दिखाने का जरिया बन गई। इन लोगों में एक आदर्श गांव के प्रति मोह होना चाहिए था, लेकिन ये लोग गांव के अभावों को ही पसंद करते रहे। साथियों, इस वर्ष पूज्य बापू की जन्म जयंती हम आजादी के अमृत महोत्सव के इस महत्वपूर्ण कालखंड में साथ-साथ मना रहे हैं। एक सुखद एहसास हम सभी को है कि बापू के सपनों को साकार करने के लिए देशवासियों ने निरंतर परिश्रम किया है, अपना सहयोग दिया है। आज देश के शहर और गांव खुद को खुले में शौच से मुक्त घोषित कर चुके हैं। करीब करीब दो लाख गांवों ने अपने यहां कचरा प्रबंधन का काम शुरू कर दिया है। चालीस हजार से ज्यादा ग्राम पंचायतों ने सिंगल यूज प्लास्टिक को बंद करने का भी फैसला लिया है। लंबे समय तक उपेक्षा की शिकार रही खादी, हैंडीक्राफ्ट, इसकी बिक्री भी अब कई गुना ज्यादा हो रही है। इन सभी प्रयासों के साथ ही आज देश आत्मनिर्भर भारत अभियान के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है।